का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर जो कि आपका Indian army एग्जाम का 1 नवंबर 2020 को एग्जाम हुआ था, यानी आज जो एग्जाम हुआ था उसका ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर आप सभी के लिए the army boy YouTube channel लेके आ गया है। सबसे पहले बात करते हैं सोल्जर जनरल ड्यूटी का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, गया दाना का ये ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, एआरओ गया का ये ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है जो कि आप देख रहे हैं। सबसे पहले बात कर लें, क्वेश्चन पेपर ज़्यादा मुश्किल नहीं था। कुछ क्वेश्चन आपके जीके के जो थे थोड़े हाई लेवल के थे या मान सकते हैं आपके लेवल से बाहर के थे। उन क्वेश्चन को भी आप ध्यान से देखें, उनका आंसर आपको बताना है। और जिन स्टूडेंट का जो एग्जाम था वो अपने टेस्ट देख लें कि आपके कितने सही हुए थे। सबसे पहला क्वेश्चन था जो कि Most Important था, ये क्वेश्चन करवा चुका हूं। उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? जो उपराष्ट्रपति होता है उसका कार्यकाल जो होता है वो कितने वर्ष का होता है? The term of vice president is of how many years? दो वर्ष, छह वर्ष, पांच वर्ष या फिर तीन वर्ष। आपको पता होता है राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति जो होता है राज्यसभा का अध्यक्ष होता है और राज्यसभा का जो कार्यकाल होता है वैसे तो छह वर्ष होता है, ठीक है। जो राज्यसभा के सदस्य होते हैं उनका कार्यकाल जो होता है वो छह वर्ष का होता है, पर उपराष्ट्रपति का चुनाव अलग से होता है और इसका जो कार्यकाल होता है वो पांच वर्ष होता है। तो आपको इसमें याद नहीं रखना कि राज्यसभा का जो है अध्यक्ष होता है तो इसका भी हो सकता है छह वर्ष हो, पर इसका जो सही आंसर रहेगा पांच वर्ष का सही आंसर रहेगा। लोकेटेड। तो जल्दी से इसका सही आंसर बताइए दोस्तों, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, हरियाणा या फिर गुजरात। क्या इसका सही आंसर रहेगा? सभी दोस्तों ने सही बताया है, गुजरात इसका सही आंसर रहेगा, जो कि बहुत ही सिंपल था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कालाहारी मरुस्थल किस देश में स्थित है? Most Important, बहुत बार करवा चुका हूं। Kalahari desert is located in which country? तो कालाहारी मरुस्थल कहां स्थित है? दक्षिण अफ्रीका, सऊदी अरब, चिली या फिर भारत में है। तो कालाहारी बोत्सवाना कहां पड़ता है आपका? इसका सही आंसर रहेगा आपका अफ्रीका, या फिर याद रख सकते हो बोत्सवाना भी आप याद रख सकते हो, ठीक है। बोट्स भारत की सबसे बड़ी कृषि नहर का नाम बताइए। तो कृषि नहर की सबसे बड़ी जो नहर है उसका नाम आपको बताना है। सरहिंद नहर, इंदिरा गांधी नहर, यमुना नहर या फिर अपर भारी दोआबा नहर। तो जल्दी से बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर चार का जो दोस्तों सही आंसर होगा क्या होगा, जल्दी से आंसर बताइए। इसका सही आंसर रहेगा option number B, Indira Gandhi नहर जो है ये भारत की सबसे बड़ी कृषि नहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर पांच है, भारत का सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? सिंपल सा क्वेश्चन है, बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Which is the largest populate state of India? तो पॉपुलेशन में सबसे ज्यादा लार्जेस्ट जो स्टेट है वो कौन सी है? एमपी है, राजस्थान है, यूपी है या फिर महाराष्ट्र है। तो जल्दी से क्वेश्चन नंबर पांच का दोस्तों बता दीजिए, पांच का सही आंसर क्या रहेगा? यूपी यानी उत्तर प्रदेश इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन बोलते हैं क्वेश्चन नंबर छह है, निम्न में से छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है? Which among following is the capital of Chhattisgarh? तो छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है? बेंगलुरु, बिलासपुर, रायपुर या फिर हैदराबाद। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है, आपको पहले ही बता चुका हूं। सही आंसर क्या रहेगा? छत्तीसगढ़ की राजधानी है रायपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ये क्वेश्चन भी करवा चुका हूं। How many countries are member of SAARC? तो सार्क की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पचासी में सार्क की स्थापना हुई थी। काठमांडू नेपाल में इसका मुख्यालय है। भारत इसका सदस्य है, नेपाल में पड़ता है तो नेपाल भी इसका सदस्य होया, ठीक है। तो छह होंगे, तीन होंगे या फिर पांच या फिर आठ। तो बता चुका हूं वर्तमान में सार्क के जो सदस्य हैं आठ देश हमारे साथ लगता है, इसलिए भी क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर नौ है, भारत का राष्ट्रीय संग्रहालय कहां पर स्थित है? Where is the National Museum of India located? Bangalore, Patna, Delhi या फिर चेन्नई। तो जल्दी से बताइए कि इस क्वेश्चन का आपने क्या करा था। तो इसका सही आंसर जो रहेगा, भारत का राष्ट्रीय संग्रहालय कहाँ स्थित है? दिल्ली में ये स्थित है, या फिर कह सकते हैं नई दिल्ली में ये स्थित है। ये क्वेश्चन मेरे ख्याल से आप, आपका जनवरी या फरवरी मंथ तक पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ आपका आता है, कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? ग्रेविले, चार्ल्स बाबेज, आइंस्टीन या फिर Fahrenheit. Who invent the computer? तो सही आंसर क्या रहेगा? चार्ल्स बाबेज ने कंप्यूटर का आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान देखें, एक जनता एक राष्ट्र एक नेता की नीति किसने अपनाई थी? One people one state one leader was the policy of किसकी थी? स्टालिन थी, मुस-, मुसोलिनी की थी, हिटलर की थी या फिर लेनिन की थी। या फिर इस तरह भी क्वेश्चन आपको हिंदी में एक जनता एक राष्ट्र एक दिया हुआ है, या फिर इस तरह से आ सकता है एक राष्ट्र एक दल और एक नेता, ठीक है, एक दल और एक नेता, ये नीति किसकी थी? एडोल्फ हिटलर की। तो हिटलर की ये नीति थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, the first bullet train in India was connected. Bharat की प्रथम बुलेट ट्रेन।
दिल्ली, दिल्ली से मुंबई या फिर अहमदाबाद से आगरा। तो ये क्वेश्चन आपका करंट से रिलेटेड था, हो सकता है इस साल का या पिछले साल का ये क्वेश्चन हो करंट का, और आपको पता होना चाहिए भारत की जो पहली बुलेट ट्रेन चलेगी वो आपकी कहाँ से चलेगी, मुंबई से अहमदाबाद, या फिर कह सकते हैं अहमदाबाद से मुंबई ये चलेगी। और आपको बताना चाहिए 2022 और 2023 तक जो है इसका काम कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर 12 है, East India Company was company was founded in which year? East India Company की स्थापना किस वर्ष हुई थी? जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, ये इसका आंसर आपको बताना है कि ईस्ट इंडिया कंपनी की शुरुआत कब और किसके शासनकाल में हुई थी। और इसका आंसर मैं बता देता हूं, उन्नीस सौ बासठ, सोलह सौ दो आएगा, पंद्रह सौ अट्ठासठ, पंद्रह सौ अठानवे आएगा, सोलह सौ पाँच आएगा या फिर सोलह सौ आएगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इसका सही आंसर होगा। और आपको जो आंसर बताना है कि ईस्ट इंडिया कंपनी की शुरुआत किसके शासनकाल में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन बोलता है पांच तेरह, मोहन बागान किस खेल की टीम है? Mohun Bagan is a team of which sports. तो ये किस खेल से संबंधित है आपकी Mohun Bagan? Cricket, basketball, football या फिर हॉकी। तो जल्दी से इसका सही आंसर बताइए। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, इसलिए कुछ भी नहीं करना था, और ये भी थोड़ा सा आपका डिफिकल्ट क्वेश्चन था, तो इसका सही आंसर जो रहेगा ये आपका फुटबॉल से संबंधित था। बता दूं ये है क्या, बंगा मोहन बगान एथलीट कुछ करके है ये, जो कि कोलकाता में स्थित है। ये एक फुटबॉल क्लब है, तो ये फुटबॉल से आपका संबंधित है। The world is Hind महासागर, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर या फिर आर्कटिक महासागर। तो जल्दी से बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या रहेगा। इसका सही आंसर रहेगा प्रशांत महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, who was the father of Russian revolution? रूसी क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? लेनिन को, मैक्स मूलर को, या फिर जॉर्ज वाशिंगटन को, या फिर एडोल्फ हिटलर को। जॉर्ज वाशिंगटन से याद रखना है अमेरिका, अमेरिका की जो वाशिंगटन डीसी है ये इन्हीं के नाम पर बनाई गई है। और याद रखना है रूसी क्रांति जो है किसके कारण या कि फिर इसके जनक कौन माने जाते हैं? इसके जनक माने जाते हैं Vladimir, Vladimir Lenin, Vladimir, Vladimir Lenin इसके क्या माने जाते हैं? जनक माने जाते हैं रशियन रेवोल्यूशन के। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर रहेगा लेनिन। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले बता दूं, ये पंद्रह क्वेश्चन में से जो भी मैंने आपको पढ़ाया था अभी तक, उसमें से आपके बारह से तेरह क्वेश्चन आए थे। अब जल्दी से बताइए आपके पंद्रह में से कितने सही थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन को जल्दी से पढ़ लेते हैं। शीत पेय में निम्न में से कौन सी गैस होती है? Which of the following gases of field field in soft drink. जो सॉफ्ट ड्रिंक होती हैं उनमें कौन सी गैस होती है? नाइट्रोजन होती है, हाइड्रोजन होती है, कार्बन डाइऑक्साइड होती है या फिर ऑक्सीजन होती है। तो सही आंसर क्या रहेगा? कार्बन डाइऑक्साइड रहेगा। और ये सेम क्वेश्चन मिलता आपका जनवरी मंथ में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, साधारण नमक का रासायनिक सूत्र होता है। सेम क्वेश्चन आपका फरवरी या मार्च मंथ, फरवरी या जनवरी मंथ में पूछा गया था। तो सही आंसर क्या रहेगा? साधारण नमक या फिर कॉमन साल्ट जो होता है। खगोलीय दूरी मापने की इकाई डैश होती है। खगोलीय दूरी मापने की इकाई होती है मीटर, किलोमीटर, प्रकाश वर्ष, समुद्री मील। तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था, जल्दी से इसका सही आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर अठारह का सही आंसर क्या रहेगा? इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, प्रकाश वर्ष इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बत्तीस डिग्री फारेनहाइट डैश के बराबर होता है। बत्तीस डिग्री जो फारेनहाइट होता है वो कितने डिग्री के बराबर होता है? अड़तालीस, चौबीस, जीरो या फिर सौ डिग्री। तो सही आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी, जो भी बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर रहेगा जीरो डिग्री सेल्सियस के। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, प्रतिरोध का मात्रक होता है। What is the unit of resistance. Resistance रख लो या फिर प्रतिरोध याद रख लो, कुलाम होगा, एम्पेयर होगा, बाट होगा या फिर ओहम होगा। और यह क्वेश्चन आपका दो से तीन दिन पहले कराया था। प्रतिरोध का मात्रक होता है ओहम, और ओहम का कैसा सिंबल होता है? हेडफोन जैसा इसका सिंबल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है, इनमें से कौन सा इलेक्ट्रॉनिक उपकरण या फिर यंत्र नहीं है? Which of the following is not a electronic device? Computer, radio, television या फिर बल्ब। तो जल्दी से बताइए इसका सही आंसर क्या रहेगा। यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक बोला हुआ है, कंप्यूटर भी इलेक्ट्रॉनिक है, रेडियो भी इलेक्ट्रॉनिक है, टेलीविजन भी आपका इलेक्ट्रॉनिक होता है, और बल्ब जो होता है ये इलेक्ट्रिकल मान सकते हो, ये इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास भी किसी और एआरओ का क्वेश्चन पेपर होगा तो आप मुझे इस नंबर कमेंट में मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है, बिजली के हीटर का एलिमेंट किस धातु का बना होता है? जो बिजली का हीटर होता है उसका धातु किसका बना होता है? कॉपर का, निक्रोम का, लेड का या फिर चांदी का। यहाँ पर थोड़ा आपका नाइक्रोम होगा, ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा सही कर लें। पर आपका ऑप्शन नंबर बी होगा नाइक्रोम। यहाँ पर थोड़े से हो सकता है स्पेलिंग मिस्टेक हो, पर कॉपर, लेड और चांदी इनमें से कुछ नहीं होगा। जो एलिमेंट धातु होती है हीटर का वो नाइक्रोम की होती है, यहाँ पर निक्रोम किया हुआ है, ठीक है, थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है हवा में जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर ध्वनि की गति डैश होती है। Speed of sound in air at zero degree centigrade is. अगर ये क्वेश्चन आपको नहीं आता होगा तो मैं आपको बता दूं, दो से तीन पहले पहले आपको बताया था हवा में ध्वनि की जो चाल होती है वो कितनी होती है, 332 मीटर पर सेकंड होती है। वहां पर आपकी डिग्री सेंटीग्रेड का कोई मतलब नहीं होता, ये स्पीड आपकी जो होती है सबसे कम होती है जो कि हवा में होती है। तो सही आंसर क्या रहेगा, 332 मीटर पर सेकंड, यानी करीबन करीबन कौन सा ऑप्शन रहेगा, ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर रहेगा। और करीबन करीबन कितनी होती है बता दूं, 331.5 मीटर पर सेकंड होती है, यानी 32 के आसपास होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर 24 बोलता है जब नीले लिटमस पेपर को एसिड अम्ल में रखा जाता है तो नीला लिटमस पेपर किस रंग में बदल जाता है। यानी लिटमस पेपर है, ये नीले कलर का आपका लिटमस पेपर है, उसे अगर हम एसिड में डालेंगे तो वो कैसा हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 25 आता है, पीलिया रोग में ग्रसित रोगी की आंखों का रंग क्या हो जाता है। जो पीलिया रंग या फिर पीलिया रोग से जो ग्रसित आदमी होगा या फिर रोगी होगा, उसकी आंखें या फिर उसके जो मैक्सिमम पार्ट जो होते हैं वो किस रंग के हो जाते हैं, लाल रंग के, पीले रंग के, नीले के या फिर नारंगी के। तो सही आंसर क्या रहेगा, पीलिया तो पीला ही होगा, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका हो जाएगा, यानी हल्का हल्का पीला रंग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर 26 है, पृथ्वी पर मानव द्वारा सबसे पहले उपयोग की गई धातु कौन सी थी? Which metal was use first by man on earth? सोना, तांबा, लोहा या फिर एल्यूमिनियम। तो जल्दी से बताइए इसका सही आंसर क्या रहेगा। तो क्वेश्चन नंबर 26 का जो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी तांबा रहेगा। तो पृथ्वी पर सबसे पहले मानव द्वारा यूज की जो धातु थी वो तांबा थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ध्वनि की चाल डैश में मापी जाती है। जो ध्वनि की चाल होती है किसमें मापी जाती है? Speed of sound is measured in metre per second, घंटे में, डेसिबल में या फिर जूल में। यहाँ पर थोड़ी सी गलती की है स्टूडेंट ने, आपको पता होना चाहिए, या तीन चार तीन या चार दिन पहले की वीडियो आपने देखी होगी तो डेसिबल मैंने आपको बताया था, ध्वनि की चाल जो है डेसिबल में मापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन बोलता है हवा में ऑक्सीजन की प्रतिशत होता है। What is the percentage of oxygen in air? तो ऑक्सीजन की जो मात्रा होती है हवा में 21% होती है, जबकि नाइट्रोजन आपकी 78% होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है, क्वेश्चन है शरीर में विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी। तो आपको जल्दी से बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो अभी तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, स्कर्वी जो है विटामिन सी के कारण होता है। और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन बोलता है प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक होता है, मेन कंपोनेंट या फिर main material of natural gas is methane, ethane, butane या फिर प्रोपेन। ये क्वेश्चन भी आपको कल या परसों करवाया था, ठीक है, मेरे ख्याल से परसों करवाया था। प्राकृतिक गैस का जो मुख्य घटक होता है वो आपकी मीथेन होती है, जिसका पूरा फॉर्मूला जो होता है या फिर सूत्र जो होता है सी एस फोर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे रीजनिंग के और मैथ के क्वेश्चन बच गए हैं जो कि ट्वेंटी क्वेश्चन है, उन्हें मैं जल्दी आपके लिए वीडियो अपलोड कर दूंगा। अगर आपके पास कोई ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है जो कि आपका एक नवंबर को हुआ है तो जल्दी से कमेंट करके मुझे बता दो, या फिर अपना नंबर दे दो, या फिर मेरा नंबर आपको मिल जाएगा, वहां से आप मुझे सेंड कर सकते हो। बाकी आपको बताना है तीस में से आपके कितने सही थे और पचास में से आपके कितने सही थे। जल्दी आपके लिए वीडियो लाऊंगा, बाकी आपको बताना है। और आपको साफ बता देता हूँ, ये तीस क्वेश्चन में से मैंने कितने क्वेश्चन करवाए हैं आपको, तो आप मैंने आपको पच्चीस के करीब क्वेश्चन करवाए होंगे। तो कोई स्टूडेंट नहीं बोल सकता हमने बीस क्वेश्चन करे हैं या तीस क्वेश्चन या जितने भी क्वेश्चन करे हैं, तीस में से अगर आपने मेरी वीडियो देखी होगी तो पच्चीस क्वेश्चन आपके कंफर्म जो है वो सही होंगे। बाकी आपको कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसी लगी। वीडियो देखने के लिए thank you.